Hello friends, welcome to Health and Ayurved. Today I will discuss some benefits of a magical fruit jamun, जिसको हम ब्लैकबेरी के नाम से भी जानते हैं। जामुन खाने में जितना स्वादिष्ट होता है, इससे कई गुना अधिक ये औषधि गुणों से भरपूर होता है। इसकी खास बात यह है कि इसे डायबिटीज़ से लेकर पेट से जुड़ी सभी बीमारियों के लिए रामबाण माना जाता है। इसमें वे सभी बेसिक न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जिनकी हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट होती है। अगर इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू की बात करें तो it contains vitamin A, vitamin C, fibre, magnesium, glucose, fructose, calcium and iron. So friends, let's talk about medicinal properties of jamun. First of all बात करते हैं डायबिटीज़ की। आयुर्वेदिक दृष्टि से डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए जामुन एक औषधि है। यह एक लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाला फल है जो कि ब्लड sugar level को मेंटेन रखता है और ये हमारी बॉडी में इंसुलिन के प्रोडक्शन को भी इंक्रीज़ करता है। एक Diabetic पेशेंट को जामुन का सेवन तो करना ही चाहिए, साथ ही साथ अगर वो जामुन के रस को दिन में दो से तीन बार ले तो ऐसा करने से एक्सेस यूरिनेशन और बार-बार प्यास लगने की प्रॉब्लम से रिलीफ मिलने लगता है। आप इसकी गुठलियों को सुखाकर पाउडर बना लें और इस पाउडर को सादे पानी के साथ दिन में दो बार लें। ऐसा करने से भी ब्लड sugar level कंट्रोल रहता है। जामुन हार्ट पेशेंट्स के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है because ये खून को पतला करता है, जिससे ब्लड प्रेशर मेंटेन रहता है और Heart blockage की संभावना को भी कम करता है। इसमें पोटेशियम भी पाया जाता है जो हमारे ब्लड वेसल्स को हेल्दी रखता है। जामुन ब्लड सर्कुलेशन के प्रोसेस को इम्प्रूव तो करता ही है, साथ ही साथ बीपी को नॉर्मल रखता है। इसमें पाए जाने वाला विटामिन सी और आयरन हमारी बॉडी में हीमोग्लोबिन के लेवल को इंक्रीज़ करता है, जिससे खून की कमी और एनीमिया जैसी मेजर डिजीज से बचा जा सकता है। जामुन हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाता है और डाइजेशन से जुड़ी बहुत सी समस्याओं को दूर करता है। अगर आपको डाइजेशन की प्रॉब्लम हो तो दिन में एटलीस्ट 10 से 12 जामुन ज़रूर खाएं। और अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती हो तो आप जामुन की छाल का काढ़ा बना लें और आप उस काढ़े को पिएं तो बहुत जल्दी आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम से रिलीफ मिलने लगता है। जामुन दांतों और मसूड़ों के लिए भी बहुत बेनिफिशियल है। इसकी पत्तियों में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, तो अगर आप इसकी पाँच से सात पत्तियों को अच्छे से चबाकर खाएं तो आपको मसूड़ों की सूजन और खून निकलने की प्रॉब्लम से रिलीफ मिलता है।
जामुन हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है बिकॉज़ जामुन में एंटीबैक्टीरियल और एंटी मलेरियल गुण पाए जाते हैं, जो कि हमें सीजनल इन्फेक्शन से बचाते हैं और हमारी बॉडी को हेल्दी बनाए रखते हैं। इसमें पाए जाने वाला ऑक्सैलिक एसिड और बेट्यूलिक एसिड इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। जामुन में एंटीऑक्सीडेंट्स भी पाए जाते हैं, जो हमारी बॉडी को डिटॉक्सीफाई करके स्किन को क्लीन और प्योर बनाए रखते हैं। साथ ही साथ इसमें anti ageing प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, जो एजिंग इफ़ेक्ट को कम करती हैं। अगर आपके फेस पर पिंपल्स या दाग धब्बे हों तो आप जामुन की गुठलियों को सुखाकर उनका पाउडर बना लें और उस पाउडर को आप कच्चे दूध में मिलाकर एक पेस्ट तैयार कर लें। उस पेस्ट को अगर आप फेस पर लगाएंगे तो आपको विद इन अ वीक और विद इन अ मंथ आपको अच्छे रिजल्ट शो होने लगेंगे। जामुन में विटामिन ए पाया जाता है, जो हमारी आंखों की रोशनी को भी बढ़ाता है। तो देखा आपने, जामुन खाने से हमें कितने सारे हेल्थ बेनिफिट्स मिलते हैं। पर साथ ही साथ आपको दो बातों का ध्यान रखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल, आपको कभी भी मॉर्निंग टाइम में खाली पेट जामुन नहीं खाना है। एंड सेकेंडली, जामुन खाने से पहले और जामुन खाने के बाद आपको दूध नहीं पीना। सो फ्रेंड्स, इन सभी हेल्थ बेनिफिट्स को गेन करने के लिए इस समर सीज़न में जामुन ज़रूर खाएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thanks for watching.